माफ़ी मांगो shahrukh, Ram Charan को idli wala कहने पर अब shahrukh khan पर भड़की जनता। क्या shahrukh ने मांगी माफ़ी? गुजरात के जामनगर में अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट का प्री वेडिंग सेलिब्रेशन इस समय शहर में चर्चा का विषय बना हुआ है। Shahrukh Khan, सलमान खान, आमिर खान, दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह सहित कई हस्तियों ने इसकी शोभा बढ़ाई। प्री वेडिंग पार्टी के पहले दिन सलमान, shahrukh और आमिर ने मंच पर आग लगा दी जब उन्होंने आरआरआर के हिट ट्रैक नाटू नाटू पर डांस किया। Ram Charan भी वहां मौजूद थे तो shahrukh khan ने उन्हें डांस करने के लिए स्टेज पर बुलाया। हालांकि किंग खान ने राम को इडली कहकर बुलाया और ये बात अब राम के fans और साउथ इंडिया के लोगों को बुरी लग गई है। अब Ram Charan की मेकअप आर्टिस्ट जेबा हसन ने अपनी इंस्टा स्टोरी पर shahrukh के प्रति निराशा जताई। उन्होंने लिखा, बैंड idli wala Ram Charan कहाँ है तू? Ram Charan जैसे स्टार के प्रति इतना अपमानजनक। कई नेटिजन्स ने ट्विटर पर shahrukh khan की आलोचना भी की। एक यूजर ने लिखा, एक साउथ इंडियन डायरेक्टर ने उनके करियर की सबसे बड़ी हिट फिल्म दी और shahrukh khan Ram Charan को इडली कहकर दक्षिण भारतीयों के प्रति नस्लवादी व्यवहार कर रहे हैं। जबकि एक ने लिखा, shahrukh khan साउथ के Ram Charan को इडली कहकर उनके प्रति नस्लवादी व्यवहार कर रहे हैं। इसी तरह सोशल मीडिया पर कुछ यूजर्स ऐसे भी हैं जो shahrukh khan को इस बात पर माफ़ी मांगने को भी कह रहे हैं। लगातार सोशल मीडिया पर यही कहा जा रहा है कि shahrukh khan को माफ़ी भी मांगनी पड़ेगी। वैसे इस विवाद पर अब तक shahrukh khan का कोई रिएक्शन तो नहीं आया है, लेकिन उम्मीद है कि जल्द shahrukh khan इस पर अपनी प्रतिक्रिया देंगे। जेबा हसन ने आगे अपने इंस्टाग्राम पर एक बयान जारी किया और लिखा कि कैसे साउथ एक्टर्स की सराहना या सम्मान नहीं किया जाता। उन्होंने कहा, यह अजीब है कि हर कोई हमें कम भुगतान करना चाहता है क्योंकि हम साउथ इंडिया से हैं, जबकि किसी कलाकार को एक ही चीज़ के लिए तीन गुना राशि का भुगतान करना ठीक है अगर वह एक्टर दिल्ली या मुंबई का है। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से अब सोशल मीडिया पर shahrukh khan को लेकर बवाल मचा हुआ है। वैसे आपकी क्या प्रतिक्रिया है इस पर कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।